हम अगर वेट लॉस गोल प्लान करते हैं तो हमारे डाइटिशियन फिटनेस एक्सपर्ट हमें सजेस्ट करते हैं कि हमें अपने दिन की शुरुआत lukewarm water with few drops of lemon juice से स्टार्ट करनी चाहिए। तो क्या आपको पता है कि लेमन जूस कितना ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारे हेल्थ के लिए? लेमन जूस जो कि Vitamin C के लिए सबसे रिच सोर्स माना जाता है, यानी कि Vitamin C. तो आज मैं आपको बताऊंगी each and everything about vitamin C. Hello friends, मैं हूं डॉक्टर आकांक्षा और आप सबों का फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल LetsTalk में। Vitamin C जिसको कि हम एस्कॉर्बिक एसिड या एस्कॉर्बेट भी बोलते हैं, तो Vitamin C एक बहुत एसेंशियल Vitamin है और एक ये वाटर सॉल्युबल Vitamin है। मैंने अपने फर्स्ट जो Vitamin सीरीज़ के वीडियो में आपसे चर्चा भी किया था कि Vitamin C जो दो जो भी Vitamin होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक फैट सॉल्युबल और एक वाटर सॉल्युबल। तो वाटर सॉल्युबल Vitamin में इंपॉर्टेंट Vitamin है Vitamin C, यानी कि ये डे टू डे बेसिस पे यूरिनेशन के थ्रू रिमूव होता है बॉडी से। इसके लिए हमें इसका सप्लीमेंटेशन हमेशा रेगुलर बेसिस पे लेना चाहिए और ये हम डाइटरी सप्लीमेंटेशन से भी इसको फुलफ़िल कर सकते हैं या फिर मेडिसिनल सप्लीमेंट से भी इसको हम फुलफ़िल कर सकते हैं। Vitamin C W H O के द्वारा एसेंशियल मेडिसिन में भी लिस्टेड है। Vitamin C की डेफिशिएंसी से स्कर्वी होती है, एक बहुत कॉमन डिजीज़ है। लेकिन स्कर्वी सिर्फ मतलब कि अब शुरू से सुनते आते होंगे कि हम Vitamin C नहीं लेंगे तो उसकी डेफिशिएंसी से स्कर्वी होती है, लेकिन Vitamin C का हमारे बॉडी पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट रोल है, यानी कि ये हमें बहुत सारी चीज़ों में हेल्प करता है, बॉडी के और भी पार्ट्स हैं जिसकी फंक्शनिंग में हेल्प करता है। तो स्कर्वी कैसे होगी, सबसे जो कॉमन है उसके बारे में पहले हम जानते हैं। तो स्कर्वी तब होगी जब आप अपने डाइट में या फिर मेडिसिन फॉर्म में या सप्लीमेंट फॉर्म में आप बिल्कुल भी Vitamin C नहीं लेते हैं, यानी कि मोर देन वन मंथ, एक या दो महीने हो गए आपने किसी भी फॉर्म में Vitamin C नहीं लिया, मतलब कुछ भी आप खा रहे हैं उसमें वो Vitamin C है ही नहीं, इस तरह का डाइट आप फॉलो कर रहे हैं और आप सप्लीमेंटेशन भी नहीं ले रहे हैं, तो धीरे धीरे क्या होगा कि आपके बॉडी में वीकनेस होगी, थकान होगी, बोन में पेन होगा। और आप इस चीज़ को भी अगर इग्नोर कर देते हैं, यानी कि आप फिर भी Vitamin C अपने डाइट में नहीं ले रहे हैं, तो ब्रूजिंग स्टार्ट होगी। आप स्किन में कई जगह पे ब्लू या ब्लैक डिस्कलरेशन देखेंगे और आप उसको भी इग्नोर कर रहे हैं, डॉक्टर के पास चेकअप के लिए नहीं जा रहे हैं, तो धीरे धीरे आप देखेंगे कि आपका जो ब्रीथनेस ब्रीदिंग है वो शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग होने लगेगा, यानी आप काम कर रहे हैं और आपका सांस फूलने लगेगा। उसको भी आप अगर इग्नोर कर रहे हैं, Vitamin C फिर भी आप नहीं ले रहे हैं, यानी लंबा समय हो गया बॉडी में Vitamin C गया ही नहीं, तो धीरे धीरे फीवर, कन्वल्शन और इवन डेथ भी हो सकता है। यानी Vitamin C एक बहुत इंपॉर्टेंट Vitamin है। Vitamin C हमें सिर्फ स्कर्वी इसकी डेफिशिएंसी से नहीं होगी, बल्कि ये हमारे लिए बहुत तरह के फॉर्म से यूज़फुल भी है, यानी कि हमें इन्फेक्शन से भी प्रिवेंट करता है। हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम को इंक्रीज़ करने में Vitamin C का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इस पैंडमिक में, कोविड सिचुएशन में हमें हमारे डॉक्टर भी सजेस्ट करते हैं कि हमें Vitamin C पूरे से लेना है, यानी कि प्रॉपर अमाउंट में आपको Vitamin C लेना है, आपके डाइट में भी लेना है और आपको मेडिसिनल सप्लीमेंट्स भी लेना है। तो Vitamin C हमें इन्फेक्शन से भी बचाता है, हमारे इम्यून सिस्टम को भी इंक्रीज़ करता है। और जैसा कि लोगों को लगता है कि हम Vitamin C लेंगे तो हमें कॉमन कोल्ड नहीं होगा, तो रिसेंट स्टडीज़ में देखा गया है कि कॉमन कोल्ड अगर आपको है या फिर ये होगा तो Vitamin C का इसमें कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं है। बस ये आपका इतना करेगा कि आपका जो सिम्टम्स है कॉमन कोल्ड का उसमें थोड़ा आपको रिलीफ देगा और आपके कॉमन कोल्ड के ड्यूरेशन को डेढ़ से दो दिन तक रिड्यूस कर सकता है। यानी कि Vitamin C इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Vitamin C बाकी बॉडी के फंक्शनिंग के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और भी फंक्शन है जिसके लिए कि Vitamin C बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आपके स्किन के लिए भी Vitamin C बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर यूवी रेडिएशन से आपका जो स्किन डैमेज हो गया है तो अगर आप Vitamin C लेंगे तो आपकी स्किन का रिपेयरिंग स्टार्ट होगा। Vitamin C की एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि स्किन के लिए हेल्पफुल है। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ के साथ साथ Vitamin C में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती है। बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स हैं, एंटी एजिंग क्रीम है जिनमें Vitamin C का यूज़ किया जाता है, जिससे कि आपके स्किन को वो हेल्दी बना के रखता है और जितना भी सन डैमेज हुआ है या स्पॉट्स है आपके स्किन पे उसको करेक्ट करता है। यानी अगर आप स्किन के लिए भी आप चाह रहे हैं, आप कुछ रेमेडी देख रहे हैं तो आप Vitamin C के बारे में सोच सकते हैं। Vitamin C ओरली लेंगे तो भी आपका स्किन यूथफुल होगा और बहुत ज़्यादा ग्लो करेगा। और अगर आप टॉपिकल अप्लाई भी कर रहे हैं Vitamin C सेरम तो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। लॉन्ग टर्म अगर आप एनीमिया का मेडिसिन ले रहे हैं, यानी आपके ब्लड, आपके बॉडी में ब्लड की कमी है, तो भी अगर आप उसके साथ Vitamin C लेते हैं, आपके डॉक्टर आपको सजेस्ट करते हैं कि आप Vitamin C अपने डाइट में लीजिए, साथ ही साथ सप्लीमेंटेशन भी लीजिए, तो आपके लिए वो बेनिफिशियल होगा। अगर आप रेगुलर बेसिस पे बीपी का कोई मेडिसिन ले रहे हैं तो आपका जो टॉप बीपी है यानी सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर जिसे मेडिकल टर्म में कहते हैं, उसमें भी आपका ये बेनिफिशियल होगा, उसको भी रिड्यूस करने में हेल्प करेगा। अगर आप कोई सर्जरी प्लान कर रहे हैं, आपकी कोई हार्ट की सर्जरी होने वाली है, तो उससे पहले आप कोशिश करें कि आप डाइट में Vitamin C प्रॉपर अमाउंट में लें। जितने भी सीट्रस फ्रूट्स हैं, जितने भी कलरफुल बेल पेपर्स हैं, वो सब आप अपने डाइट में इंक्लूड करें। साथ ही साथ आपके डॉक्टर आपको सप्लीमेंट्स जो दें Vitamin C का, वो भी आप रेगुलर बेसिस पे लें। इससे क्या होगा कि आपका जो हार्ट बीट है जो इरेगुलर हो सकता है सर्जरी से पहले या सर्जरी के बाद, उसको ये प्रिवेंट करेगा और ऐसा होने से रोकेगा। और आपके बॉडी में कुछ और भी प्रॉब्लम है, जैसे कि हार्ट के प्रॉब्लम है, उसके लिए भी आपका Vitamin C बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको डाइट में डेली किसी न किसी फॉर्म में Vitamin C लेना ही चाहिए। अच्छा हो कि अगर आप उसको डाइटरी फॉर्म से फुलफिल करें, रेगुलर बेसिस पे अगर आप 500 mg की एक टैबलेट भी लेते हैं तो वो भी आपके लिए बेनिफिशियल है।
आपके ओरल हेल्थ के लिए भी Vitamin C बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखते होंगे कि अगर आप नॉर्मल ब्रशिंग कर रहे हैं तो आपके टिथ से ब्लड आना शुरू हो जाता है, आपके गम से ब्लड निकलने लगता है, आपका गम जो है वो सोलन या रेड रहेगा, तो वो भी Vitamin C की कमी से होता है। अगर आप Vitamin C नहीं लेते हैं तो आपका जो गम है वो हेल्दी नहीं रह पाता है और बहुत तरह का जो ओरल प्रॉब्लम है वो भी स्टार्ट हो जाता है। तो Vitamin C हमारे ओरल हेल्थ के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। तो Vitamin C अपने डाइट में हमेशा इंक्लूड करें और आप अगर टॉपिकल भी ले रहे हैं तो भी आप Vitamin C क्रीम वगैरह अपने स्किन के लिए यूज़ कर सकते हैं। Vitamin C से बैड कोलेस्ट्रॉल भी रिड्यूस्ड होता है। अगर आप वेट लॉस प्लान कर रहे हैं तो भी आप अपने डाइट में Vitamin C ले सकते हैं, लेकिन इसको एक लिमिटेड अमाउंट में लेना है। अगर आप डाइटरी फॉर्म से Vitamin C ले रहे हैं तो आप ज़्यादा भी लेंगे तो आपको टॉक्सिसिटी नहीं होगी, लेकिन अगर आप सप्लीमेंटेशन फॉर्म से अगर Vitamin C ले रहे हैं तो 200 हंड्रेड एम जी एवरी डे से एक्सीड नहीं होना चाहिए। अगर आप ज़्यादा Vitamin C कंज्यूम करेंगे तो आपका स्टमक अपसेट हो सकता है, आपको नोजिया, वॉमिटिंग, और आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा आपको वॉमिटिंग टेंडेंसी रेगुलर बेसिस पे रह रही है और आपका स्टमक अपसेट रहेगा, पेन रहेगा स्टमक में। डाइटरी सोर्स में आप जितना भी Vitamin C लेंगे इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आप डाइट में सिट्रस फ्रूट जैसे मौसमी, oranges, lemon, tangerine, Brussels sprouts या फिर आप ब्रोकली वेजिटेबल्स में ये सब कुछ आप ले सकते हैं, जिससे कि आपके बॉडी में Vitamin C प्रॉपर अमाउंट में बना रहे और इसका कभी भी डेफिशिएंसी आपको नहीं हो। और अगर आप सप्लीमेंटेशन भी लेते हैं तो अपने डॉक्टर से हमेशा एक बार इसके बारे में डिस्कस कर लें और उसके बाद आप 500 hundred M G every day supplementation भी ले सकते हैं after discussing with your doctor. I hope आपके लिए आज का ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो। अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए stay healthy, stay safe, bye bye, take care.